Hello friends, welcome to my YouTube channel तो दोस्तों, आपका हमारी YouTube channel पर स्वागत है तो मैं आपके लिए दोस्तों आपके chemistry का question paper लेके आचुका हूँ आपके exam के लिए और यह question paper आपके exam में आपको देखने को मिलने वाला है तो सभी question को solve कर लीजिए दोस्तों, note कर लीजिए सबी कुश्यनों को मैं आपके लिए बता रहा हूँ तो चलिए दोस्तो पहला कुश्यन है निम्न में से कौन सा SN1 अविक्रिया के प्रती अधिक क्रिया सील है तो यहां पे देखिए CH221, CH, CH2BR और C6H5 और CH3 तो इसमें क्यों सा उप्षन हो जाएगा दोस्तो तो इसमें उप्षन B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि दोस्तो इसमें बेंजीन समू जुड़ा हुआ है और बेंजीन समू बेंजीन समू जिसमें भी जुड़ा होता है दोस्तो वे अधिक्रिया सील होते हैं तो option B इसका right answer हो जाएगा क्योंकि अनुनाद बनाएगा next है यहाँ पर देखिए K का मान दे रखा है दोस्तो more inverse second inverse तो यहाँ पर अविक्रिया कोटी की पैचान है तो इस अविक्रिया की पैचान क्या है दोस्तो यह पर थम कोटी की है या दुतिय कोटी की है या सूने कोटी की है तो comment box में बताइए दोस्तो इसमें क्या answer होना चाहिए इसका next है यहाँ पर देखिए निम्न दोस्त मेंसे कौन सा ठोसो के गरत्व के कमी दरसाई जाती है किस दोस्त में ठोसो के पर निर्वर करता है तो हैंरी का नियम दोस्तो गैस की परकरती क्या पर निर्वर करता है तो nature of gas इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा next है कोहरा किस परकार का कोल आईडी विलियन है तो कोहरा किस परकार का colidevillian है दोस्तो ये aerosol colidevillian है तो aerosol इसका क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा next question है दोस्तो निम्न में से bear abhikarmak कौन सा है तो bear abhikarmak क्या होता है दोस्तो KMNO4 KMNO4 potassium permagnate जिसे हम कहते हैं जो कि कैसा होता है छारिय माध्यम में होता है तो छारिये potassium permagnate option D इसका क्या हो जाएगा राइट answer हो जाएगा next question देखिए next है यहाँ पे दोस्तो कौन सा lead संचायक cell का सही नहीं है cell के लिए कौन सा सही नहीं है तो यहाँ पे दोस्तो इसका राइट answer हो जाएगा prathmik cell prathmik cell नहीं है दोस्तो यह इसके बाद next question है cryolite निम्नमे से किसके निसकर सड़ है तू प्रियुक्त किया जाता है तो cryolite aluminium के निसकर सड़ के लिए प्रियुक्त किया जाता है next question है आपका दोस्तो aldehyde वा ketone द्वारा प्रदर्सित की जाने वाली अविक्रिया कौन सी है तो aldehyde वा ketone कौन सी अविक्रिया करते हैं दोस्तो ये करते हैं नाविक इसने ही योगात्मक अविक्रिया नाविक इसने ही योगात्मक अविक्रिया nucleophilic addition reaction इसका क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा R.A.N.E.S. समीकड क्या है R.A.S. समीकड में क्या होता है K बरावर A into E की power minus E.A. upon E.A. upon क्या हो जाएगा RT हो जाएगा E.A. upon RT तो क्या हो जाएगा option यहां पर option हो जाएगा B option इसका correct answer हो जाएगा B option क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा इसके बाद SN1 वा SN2 अविक्रिया में आपको तीन अंतर बताने हैं लेंथिसाइड का आपको चन क्या है इसमें आपको संचेप में समझाना है इसके बाद दोस्तों निम्न के उपसैसे योगे भी आपको बताने हैं जैसे टेट्रा टेट्रायमीन डाइक्वा कोवाल्ट और क्लोराइड इसके बाद तीसरा भी है डाइक्लोरो बिस एथेन बन्टू डाइयमीन प्लेटिनम और नाइट्रेट फोर्थ नाइट्रेट तो ये आपको ये तीसरा चौथा है नाइट्रेट इसके बाद देखिए नेक्स्ट है याँपे नेक्स्ट है चारकिये प्रावल्य गटते करम में इसमें क्या है देखिए करम को लिखिए तो चारकिये प्रावल्य को गटते करम में लिखना है और इसके बाद देखिए नेक्स्ट कुशन है ये जो दे रखे हैं इनको गटते हुए करम में लिखना है सबसे पहले कौन सा आएगा इसके बाद कौन सा कटते हुए और इसको क्या करना है आपको बढ़ते हुए करम में लिखना है नीचे है दोस्तों गलाइकोसाइडिक बंद क्या होता है गलाइकोसिडिक बंद जो होता है वो क्या होता है पेपटाइट बंद क्या होता है और अधिसोशड की वो परिवासित कीजिए वा उसके प्रकार लिखी है ब्यूना एस क्या है डेकरोन क्या है नाइलॉन छेचे क्या है तो ये सबी बवलक हैं इनकी आपको अभिक्रिया अभिक्रिया बतानी है नेक्स्ट नेम रियक्षन बहुती इंपोर्टेंट होती है और यहां पे देखिए चीए लएफ थरी उपस्तित है जबकि एफ सीएल थरी नहीं है कारड़ बताना है संक्रमण तत्वो रंगीन क्यों होते हैं फ्लोरीन केवल एक ओक्सीजन अवस्था में प्रदर्सित करता है जबकि अन्य हैलोजन प्लस 3 प्लस 1 और प्लस 5 प्लस 7 की अवस्थाएं भी प्रदर्सित करते हैं क्यों इसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों बांटाफ गुडांक का सूत्र लेखिए और निकल दातु के सुद्धिकड में कौन सा प्रिकरम प्रियुक्त होता है एक सेल के EMF परिकलन कीजिए और अविक्रिया अविक्रिया नेमनल लेकित अविक्रिया तथा E0 सेल का मान भी लेखिए E0 सेल का मान 1.05 बोल्ट है तो यहां पर देखिए दोस्तों इसका नेक्स्ट कुश्चन देखिए या फिर अथवा में आप उबैदंतुक लेगंड बैध्युत्री करड सं अंचलन को भी स्पष्ट कर सकते हैं और प्रथम कोटी की अविक्रिया प्रारंबिक सांद्रता ये है तो आपको इसमें बेग इस्थरांग की गड़ना करनी है नेक्स्ट है दोस्तों है लो फॉर में विक्रिया या हुंसडी कर अविक्रिया इन दोनों पे आप टिपड़ी कर सकते हैं या फिर अथवा में दोस्तों और इसके बाद देखें ये और हैं तीर और चार हैं इनको भी और या फिर नीचे वाले में भी आप कर सकते हैं रवड का बलकनी करत या बलकनी करड या पिरती रोधी तथा बिसमांगी करत्रम मदू करड और जल में बिले विटाम क्या होते हैं दोस्तों यह आपको बताने हैं तो आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करने थैंक यू